बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल robina strong. आज मैं आपको aloo ki bhurji बनाना सिखा रही हूँ। आए बिस्मिल्लाह करते हैं हम। Start flame. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं फ्लेम ऑन करती हूँ। बहुत ही आसान है ये aloo ki bhurji. अब घी डालेंगे हम, तकरीबन एक चम्मच घी का मैंने डाल दिया। देखें तकरीबन पाँच दस मिनट दस मिनट में ये बन जाएगी फटाफट। सबसे पहले मैं प्याज इसमें ऐड करूंगी। प्याज मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अब इसको मैं चार पाँच मिनट तक प्याज को भूनूंगी, हल्का सा गोल्डन इसका कलर करूंगी। वीवर्स, अब तकरीबन चार पाँच मिनट मैंने इसकी बुनाई कर दी है। अब मैं इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट डालूंगी और ये मैंने चार पांच मिर्चें हैं, इसको मैंने चॉप कर लिया है मशीन में। ये लहसुन अदरक है, अब ये ऐड कर दूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी चीज़ें इसके अंदर इकट्ठी जाएंगी। इनको मैं एक मिनट के लिए ऐसे फ्राई कर लूँगी, इसके अंदर ऐड कर लूँगी। और ये मैंने टमाटर चॉप कर लिया मशीन के अंदर इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, जो मेरे चैनल पर नए सब्सक्राइबर हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर किया करें मेरी वीडियो को, लाइक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके पहुंच सके। अब इसको फ्राई करेंगे हम अच्छी तरह। प्याज गोल्डन हल्का सा हो गया था, इसके अंदर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट और सब्ज़ मिर्चें डाली हैं पीस कर, और अब टमाटर का पेस्ट भी साथ ही डाल दिया था। टमाटर का पानी खुश्क हो गया। अब इसके अंदर हम ये ज़ीरा है, थोड़ा सा हल्दी, साबुत खुश्क धनिया एक चम्मच, नमक है हस्बे ज़रूरत, सुरख मिर्च है ये थोड़ी सी कुटी हुई थोड़ी सी मिर्च है एक पिंच, ये भी थोड़ा सा एक चुटकी मैंने काली मिर्च ली है, इसके अंदर हम डालेंगे ताकि ये स्पाइसी बने। मसाले वाले aloo ki bhurji बहुत स्पाइसी बनेगी। मसाले को हमने अच्छी तरह भूनना है। अब लहसुन अदरक की खुशबू बहुत खूब प्यारी आ रही है, भुनाई इसकी हो रही है। अब इसके अंदर हम मसाले डाल देंगे। बहुत ही सिंपल है ये aloo ki bhurji, मज़ेदार बनेगी, ढाबा स्टाइल की जैसे आप खाते हैं वहाँ पे होटलों में।
हल्का सा पानी का छींटा। वीवर्स, अब मैंने हल्का सा पानी का छींटा दिया ताकि ये सारा मसाला अच्छी तरह गल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्का सा पानी लगाऊंगी ताकि प्याज और टमाटर अच्छी तरह हर चीज़ मिक्स हो जाए और थोड़ा सा गल जाए, नरम हो जाए। अब मैं दो तीन मिनट के लिए इसको ढक्कन दे के रखूँगी ताकि ये सारा मसाला मिक्स हो जाए अच्छी तरह और प्याज भी गल जाए। फिर हम इसके अंदर आलू ऐड करेंगे। आइए वीवर्स, अब हम चलते हैं इधर मसाले की तरफ, देखते हैं कि कितना बन गया, पानी खुश्क हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें अब पानी सारा खुश्क हो गया है, मसाला देखिए घी भी सारा साइडों पे आ गया। अब मैं इसके अंदर आलू ऐड कर दूंगी। आलू मैंने दो कर, तकरीबन आधा किलो आलू थे, मैंने ऐसे छोटे छोटे चौड़े चौड़े पीस कर लिए हैं। जैसे मर्जी आप कर सकते हैं, स्लाइस में बारीक भी कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़े पीस भी कर सकते हैं, छोटे भी, जैसे आपको पसंद है। मैंने ऐसे थोड़े से बड़े पीस किए आज। आप इसके अंदर दही भी ऐड कर सकते हैं, अगर है आपके पास अवेलेबल तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। ऐसे भी मसाले की ग्रेवी अच्छी बन जाए तो बहुत मज़े के बनेंगे आलू के कटलेट्स। क्या है, चौड़े चौड़े से इसके पीस है बड़े बड़े। इसकी शेप आप अपनी मर्ज़ी से दे सकते हैं। अब इसकी बुनाई करेंगे हम अच्छी तरह से। देखें माशाल्लाह इसकी शक्ल देखें आलूओं की मसाले के अंदर कितनी खूबसूरत आ रही है माशाल्लाह। देखें अच्छी तरह इसकी बुनाई कर देनी हमने आलूओं की। पतले पतले आलू मैंने देखे पीस काटे हैं ताकि अच्छी तरह गल भी जाए। इसको आपने बारीक काटना है पतले स्लाइस में। अब इसको हम बुनाई करेंगे, तकरीबन दो तीन मिनट की बुनाई करेंगे। फिर हम इसके अंदर हल्का सा पानी ऐड कर देंगे। व्यूअर्स आप देखें इसकी बुनाई हो चुकी है, मैंने आलूओं की बुनाई कर ली है दो तीन मिनट तक। देखें अच्छी तरह मसाला भी इसके अंदर मिक्स हो गया है। ये देखिए माशाल्लाह इसका सारा पानी भी खुश्क हो चुका है। ये देखें अब इतनी सी हमने ग्रेवी थोड़ी सी रखनी है इसकी, क्योंकि ये मसाले वाले आलू बना रही हूँ मैं। और आप पानी इसमें अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये मसाले वाले भुने हुए आलू हैं इसलिए bhurji तो मैं पानी थोड़ा सा लगाऊंगी ताकि आलू थोड़े से गल जाए इसके अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उतना पानी लगाऊंगी जिसमें आलू गल जाए। इसका शोरबा नहीं करना हमने, बस ये अब इसको दम पे लगा देंगे हम दो तीन मिनट के लिए, हल्की आंच कर देंगे तो फिर इसको दम आ जाएगा। तो मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। वीवर्स आए देखते हैं हम अब आलूओं को दम आ चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें माशाल्लाह इसकी ग्रेवी बन चुकी है, देख लें आप भी देखें कैमरे में, पानी भी खुश्क हो गया है, इसकी bhurji माशाल्लाह तैयार है। अब इसको हम डिश आउट करते हैं। फ्लेम बंद करती हूँ मैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही मज़े की aloo ki bhurji तैयार है। इसको रोटी के साथ, नान के साथ, आप बॉयल चावल, हर चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही मज़े की aloo ki bhurji बनी है आज। देखें आप इसकी लुक देखें, माशाल्लाह देखें कितनी प्यारी इसका मसाला बना है। अब मैं धनिया इसके ऊपर डाल दूंगी गार्निश के लिए। व्यूअर्स, आप लोगों ने आज आलू की रेसिपी देखी है, आलू की bhurji मैंने बनाई। इस पे अब धनिया मैं डाल दूंगी, ये सब्ज़ धनिया देखें कितनी प्यारी इसकी देखें आ रही है लुक। व्यूअर्स, आज मैंने आपको aloo ki bhurji बनाना सिखाई है। सिंपल aloo ki bhurji है, आप लोगों ने ज़रूर इसको ट्राई करना है, बना के देखना है, बहुत मज़े की बनती है और बना के आपने खानी है। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है और सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को, और मेरी वीडियो को आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है। अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, कल इंशाल्लाह नई डिश के साथ आपके साथ हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।